अध्याय दो समझदार मिठू किसी गाउं के भीतर एक सुन्दर बगीचा था बगीचे में बहुत से पेड़ थे बगीचे में बरगत का एक बड़ा सा पेड़ था उस पेड़ की डाली पर मिठू नाम का एक तोता घोसला बना कर रहता था एक दिन की बगीचे में उड़ते हुए मिठू ने आम का एक पेड़ देखा वह पेड़ फलो से लदा हुआ था मिठू को आम बहुत पसंद था पके हुए रसीले पीले पीले आम देखकर मिठू के मुह में पानी आ रहा था वह आम खाना चाहता था मिठू उस आम के पेड़ पर जा बैठा और जैसे ही उसने एक आम को पकड़ा उसे एक तीखी आवाज सुनाई दी काओ काओ यहां मेरा पेड़ है मेरा नाम काला कववा है तुम यहां से चले जाओ मिठू कववे को देखकर डर गया वहां घबराया और जाकर दूसरे पेड़ पर बैठ गया और सोचने लगा कि इतने स्वादिस्ट आम को कैसे खाया जाए तभी उसे जमीन पर पड़ा हुआ एक लाल गुबारा दिखाई दिया गुबारा देखकर मिठू को एक तरकीब सुझी उसने उस गुबारे को अपनी चूच से उठा लिया और उस आम के पेड़ पर कववे के पीछे जाकर बैठ गया फिर मिठू ने अपनी चूच से गु लाता हुआ भागा भागो भागो कोई शिकारी आ रहा है वह मुझे मारना चाहता है डर कर कववा वहां से उड़कर दूर भाग गया और लोटकर फिर वहां कभी नहीं आया कववे को भागते देखकर मिठू बहुत खुश हुआ फिर वह पेड़ की डाल पर बैठकर आराम से आम खाने लगा इस प्रकार मिठू तोता अपनी समझदारी से मीठे रसीले आम खाने में सफल हो गया इस तरह समझदारी से अपना काम आसानी से निकाला जा सकता है शब्दार्थ बगीचा उपवन घूसला पक्षियों का घर मुह में पानी आना खाने को जी लल्चाना समझदारी होशियारी डाली पेड की शाखा रसीला रस से भरा हुआ शिकारी पक्षियों को पकडने वाला